यहाँ पे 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 क्लिक करते हैं और उसके बाद हम अपना यूपीआई पिन डाल देते हैं। ये देख सकते हैं मैंने अपना यूपीआई पिन डाल दिया। अब हम यहाँ पे ओके पे क्लिक कर देते हैं और देखा और लाइव आपके सामने मैं दिखा देता हूँ कि मेरा यहाँ पे wifi ka recharge हो जाएगा। तो इसी तरीके से आप भी कर सकते हैं। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप wifi ka recharge किस तरीके से कर सकते हैं, चाहे वो आपका एयरटेल हो, jio हो, टी मतलब कोई भी wifi ka recharge आप किस तरीके से कर सकते हैं। लाइव आपके सामने मैं अपने wifi ka recharge करके भी दिखाऊंगा। तो इस वीडियो को आपको पूरा देखना है। अगर आप इस वीडियो को पूरा देख लेते हैं तो आपको कोई भी वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि इस वीडियो में आपको लाइव पूरा शुरू से अंत तक लास्ट प्रोसेस तक यहाँ पे वाईफाई रिचार्ज करके दिखाऊंगा। क्योंकि मेरा wifi ka recharge का डेट आ चुका है तो मैंने सोचा इस पर एक डेडिकेटेड वीडियो बना दूं और उन सबको बता दूं कि आखिर हम किस तरीके से phonepe की मदद से घर बैठे बैठे रिचार्ज कर सकते हैं बिना किसी लेट फीस के। तो चलिए जान लेते हैं। दोस्तों wifi ka recharge करने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे phonepe को ओपन करना है और यहाँ पे देख सकते हैं रिचार्ज एंड पे बिल्स वाले सेक्शन पे यहाँ पे कहीं पे भी वाईफाई रिचार्ज का ऑप्शन नहीं आ रहा है, तो आपको क्लिक करना है सी ऑल पे, क्योंकि यहाँ पे इसके अंदर यहाँ पे हाइड है। हम सी ऑल पे जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पे जितने भी रिचार्ज के ऑप्शन है सारे यहाँ पे आ जाएंगे। यहाँ पे देख सकते हैं एक ऑप्शन है ब्रॉडबैंड लैंडलाइन। जी हाँ दोस्तों, यही है wifi ka recharge का। अगर आपको wifi ka recharge करना है तो यहीं पे आपको क्लिक करना है ब्रॉडबैंड लैंडलाइन पे। तो चलिए मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। तो जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे आप आ जाएंगे यहाँ पे, जहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है कि आपका वाईफाई कौन सा है। मैं आपको बता दूं, अगर आपका एयरटेल, jio जो भी है यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिए। कुछ दिनों से कुछ कमेंट भी आ रहे थे कि भाई tp link का हम किस तरीके से वाईफाई रिचार्ज करें, तो मैं आपको बता दूँ tp link एक वाईफाई रूटर है। जैसे मान लीजिए एयरटेल का मैंने वाईफाई लगवाया तो यहाँ पे राउटर मुझे एलजी कंपनी का दे दिया, तो मेरा वाईफाई एलजी कंपनी का नहीं होगा, मेरा वाईफाई यहाँ पे एयरटेल का ही होगा। तो इसी तरीके से आप अपने राउटर के हिसाब से नहीं, आप अपने कनेक्शन का पता कीजिए कि आपका कनेक्शन कौन सा है, उसके बाद आप उसे आसानी से रिचार्ज कर सकते हैं। वाईफाई राउटर पे यहाँ पे कुछ भी लिखा आ सकता है, जो कंपनी उसे मैन्युफैक्चर करती है वो अपना लोगो वहाँ पे लगाती है। तो हो सकता है tp link का आपका यहाँ पे वाईफाई राउटर हो, तो आप पहले पता कीजिए कि आपका कौन सा वाईफाई है, उसके बाद आप उसे रिचार्ज कीजिए। तो चलिए हमारे यहाँ पे एयरटेल ब्रॉडबैंड है तो हम यहाँ पे क्लिक कर लेते हैं। आपका जो भी वाईफाई का कनेक्शन है यहाँ पे देख सकते हैं बहुत सारे ए टू जेड जितना भी वाईफाई यहाँ पे अवेलेबल है सारे यहाँ पे दिए हुए हैं। तो मैं यहाँ पे एयरटेल ब्रॉडबैंड पे क्लिक करता हूँ क्योंकि मेरा एयरटेल का है। उसके बाद यहाँ पे आपको टेलीफोन नंबर डालना है। टेलीफोन नंबर कौन सा डालना है, अगर आपने वाईफाई लगवा रखा है तो उसके साथ में एक लैंडलाइन नंबर भी आपको मिलता है जिससे आप अनलिमिटेड कॉल्स कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, तो अगर आपके पास भी वाईफाई है तो आपको ज़रूर पता होगा, अगर आपको नहीं पता तो जिसने आपके घर में लगाया है यानी डिस्ट्रीब्यूटर से कॉल करके पता कीजिए, वो आपको बता देगा, या फिर आप अपने अकाउंट को लॉगिन कीजिए वेबसाइट पे जाके, जैसे एयरटेल का है तो एयरटेल के वेबसाइट पे जाके, jio का तो jio के वेबसाइट पे जाके, जिसका भी है उसके वेबसाइट पे जाके आप उसे लॉगिन कीजिए। तो वेबसाइट पे जैसे ही आप लॉगिन करेंगे वहाँ पे सारा डिटेल आपको पता चल जाएगा आपके अकाउंट से रिलेटेड कि आपका यहाँ पे लैंडलाइन नंबर क्या है, कितने का प्लान है, कितने का रिचार्ज करना है। तो अगर आपको पता चल गया है आपका लैंडलाइन नंबर तो आपको यहाँ पे लैंडलाइन नंबर डालना है और साथ ही साथ एसटीडी कोड के साथ। जी हाँ दोस्तों, एसटीडी कोड अगर आपको नहीं पता तो आप गूगल पे सर्च कीजिए। जैसे मान लीजिए आप बेंगलोर में रहते हैं, दिल्ली में रहते हैं, मुंबई में रहते हैं, तो बस आप यहाँ पे सर्च कीजिए मुंबई एसटीडी कोड, तो वहाँ पे आ जाएगा। तो उस एसटीडी कोड को भी डालना है। तो हमारा दिल्ली का है तो दिल्ली का जीरो डबल वन है। उसके बाद मैं यहाँ पे अपना लैंडलाइन नंबर डाल के आगे का प्रोसेस बताता हूँ। तो दोस्तों देख सकते हैं मैंने अपना लैंडलाइन का नंबर डाल दिया है विथ यहाँ पे एसटीडी कोड। अब हम यहाँ पे कंफर्म पे क्लिक करते हैं। दोस्तों जैसे ही आप कंफर्म पे क्लिक करेंगे आपके वाईफाई से रिलेटेड ए टू जेड जितना भी जानकारी है यहाँ पे सब कुछ शो हो जाएगा। देख सकते हैं यहाँ पे कस्टमर नेम आ चुका है, बिल नंबर आ चुका है, बिल डेट आ चुका है, सर्कल आ चुका है यानी कौन से शहर का है। उसके बाद यहाँ पे अमाउंट आ चुका है कि कितने का मुझे रिचार्ज करना है। उसके साथ ही साथ यहाँ पे ड्यू डेट यहाँ पे आ चुका है, देख सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ पे तो ये देख सकते हैं, मैं क्लिक करता हूँ प्रोसीड टू पे पे और यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे पाँच सौ नवासी रुपये मुझे पे करना है। ऐसे एक्चुअली इसका प्राइस था पाँच सौ अट्ठासी रुपये, लेकिन यहाँ पे एक रुपये देख सकते हैं प्लेटफॉर्म फ़ी के नाम पे ले रहा है, तो कोई बात नहीं, हम पे कर देते हैं। यहाँ पे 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 क्लिक कर देते हैं और उसके बाद हम अपना यूपीआई पिन डाल देते हैं। ये देख सकते हैं मैंने अपना यूपीआई पिन डाल दिया। अब हम यहाँ पे ओके पे क्लिक कर देते हैं और देखा और लाइव आपके सामने मैं दिखा देता हूँ कि मेरा यहाँ पे wifi ka recharge हो जाएगा। तो इसी तरीके से आप भी कर सकते हैं। देख सकते हैं दोस्तों मेरा wifi ka recharge सक्सेसफुली हो चुका है जो कि पाँच सौ नवासी रुपये। तो इसी तरीके से आप भी अपने wifi ka recharge कर सकते हैं। लाइव आपके सामने मैंने यहाँ पे करके दिखाया। तो इस वीडियो से रिलेटेड अगर कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो अभी के लिए इतना ही। Thank you for watching.